हाई गाईज, वेलकम बैक तो माई चैनल, आज हम ये आलिया भट इंस्पायर मेकप लुक क्रियेट करने वाले हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं, ब्राइमर से, सबसे पहले अच्छे से अपनी टी जोन पे प्राइमर लगा लीजे, उसके बाद मैं कंसीलर पॉर्ट में से, एक कंसीलर शेड को पूरे फेस पे लगा रही हो, और इसके बाद स्विस ब्यूटी कंसीलर, अपने डाक सिर्कल्स को हाइड करने के लिए लगा रही हूँ, बहुत ही क्विक एजी मेकप लुक है, बहुत जल्दी कोई भी कर सकता, और एवरी डे के लिए भी ये परफेक्ट है और इवन अगर आप ब्राइट लिप कलर एड कर देंगे, तो ये शादी फंक्शन के लिए भी प्रॉपर है ये लुक, तो अब मैंने ब्लश यूज किया है एक ब्लश पैलेट में सी, अच्छे से ब्लश लगाया है, फुल ओन, हेवी ब्लश लुक है ये, अब देख सकते ह जैसे उनके चीक्स पर है, आप पिच्चर को रेफरेंस के लिए देख सकते है, अगर आपको चाहिए तो, एंड येस, ब्लश के बाद हम हाइलाइटर लगाएंगे, शुगर के पैलेट से मैंने हाइलाइटर पिक किया है, शैंपेणी हाइलाइटर है, जो कि ब्लश को जैसे आप युजुली लगाते है, एंड देन उसको अपनी अपर लाइन पे भी लगा लिजा, अपर लैश लाइन पे, जहां पे आप लाइन यूजुली अप्लाई करते है, एंड थोड़ा थिक लगाईए उसको, क्योंकि हमें उसको ब्लेंड करकी, एक स्मोक्ट आउट देना है, तो आप देख सकते हैं, जैसे मैंनी किया है, एक प्रश के हिल्प से उसको अच्छे से समझ कर लीजे, बोथ लैश लाइन को अपर एस वेल लोवर, इससे आपका लूक अल्मूस्ट कम्प्लीट हो जाता है, और उसको मस्कारा सिफ कम्प्लीट कीजे, आई लूक क तो अगर आप चाहते हैं, तो आप लैश लगा सकते हैं, और आप सुर्फ अच्छे मस्कारा का यूज़ कर सकते हैं, मैंने ब्लू हेवन का मस्कारा यूज़ किया है, और इससे आप देखेंगे कि आई लूक पूरा कम्प्लीटली चेंज हो जाता एक तरसे, और जो रिमेन यूज़ नंबर 10 है इसका, और इसको मैंने अप्लाई किया है, यह पूरी तरह से कंप्लिमेंट करी है हमारे आई लूक को, आप चाहे तो पिंक न्यूड भी यूज़ कर सकते हैं, मौवी न्यूड भी यूज़ कर सकते हैं, इससे हमारा लूक कंप्लीट होता है, मैंने एक एक दूपट्टा उनके तरह वेर किया है, यहरिंग वेर किया है, और एक बिंदी लगा ली है, और यह फाइनल लूक हमारा कंप्लीट होता है,